Hi doston, मैं हूं संदीप, आप देख रहे हो engine start. गाइस आज मैं आप सबको दो बाइक के अंदर कंपेयर करके दिखाने जा रहा हूं। जी हाँ दोस्तों, एक है Bajaj Pulsar Neon 125 BS6 और दूसरा है Bajaj Discover 125 BS4। तो चलिए देख लेते हैं कि इन दोनों बाइक के अंदर क्या क्या डिफरेंट देखने को मिलता है।
सबसे पहले दोस्तों इन दोनों बाइक की आउटलुकिंग को हम देखेंगे। B S four and B S six की पल्सर पे आप कोई भी डिज़ाइन पे डिफरेंट देख नहीं पाओगे, लेकिन काफ़ी स्टाइलिश यहाँ पे डिज़ाइन देख पाओगे। वैसे पल्सर की इस डिज़ाइन को यंग जनरेशन बहुत ही लाइक करता है। वही दूसरी ओर डिस्कवर पे तो आप B S four model bike देख रहे हो, लेकिन यहाँ पे भी काफ़ी स्टाइलिश डिज़ाइन देख पाओगे, लेकिन दोनों में से कंपेयर किया जाए तो पल्सर का ज़्यादा बेस्ट डिज़ाइन आप देख पाओगे। वैसे डिस्कवर भी आप मार्केट पे बहुत ही अवेलेबल देख पाओगे। पल्सर की हेडलाइट की डिज़ाइन को देखो, काफ़ी स्टाइलिश डिज़ाइन देख पाओगे। यहाँ पे 12 वोल्ट 35 वाटेज की हेलोजन बल्ब देख पाओगे। वही दूसरी ओर डिस्कवर का भी काफ़ी नाइस हेडलाइट की डिज़ाइन देख पाओगे। यहाँ पे भी 12 वोल्ट 35 वाटेज की हेलोजन बल्ब देख पाओगे। पल्सर की सामने की सस्पेंशन जो है, यहाँ पे आप टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देख पाओगे। वैसे तो बजाज की हर बाइक की सामने की सस्पेंशन बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है। डिस्कवर की जो सामने की सस्पेंशन है, यहाँ पे आप टेलीस्कोपिक फॉर्क सस्पेंशन देख पाओगे। पल्सर की सामने की ब्रेकिंग पे आप ऑप्शनल ब्रेकिंग देख पाओगे। यहाँ पे डिस्क ब्रेक की जो साइज है 240 mm एंड इसकी ड्रम ब्रेक की जो साइज है 170 mm। वही दूसरी ओर डिस्कवर की सामने की ब्रेकिंग पे भी आप ऑप्शनल ब्रेकिंग देख पाओगे। यहाँ पे डिस्क या ड्रम जो भी हो उसकी साइज है 200 mm। पल्सर की जो सामने की टायर की साइज है, यहाँ पे आप 80 100 17 का ट्यूबलेस टायर देख पाओगे। वही दूसरी ओर डिस्कवर की सामने की टायर को देखा जाए तो यहाँ पे आप 2.75 17 का ट्यूबलेस टायर देख पाओगे। पल्सर की मीटर कैपेसिटी को देखो, यहाँ पे काफ़ी स्टाइलिश मीटर कैपेसिटी देख पाओगे। यहाँ पे आरपीएम मीटर जो है वो एनालॉग, बाकी सब यहाँ पे आप डिजिटल देख पाओगे। वही दूसरी ओर डिस्कवर का भी सेम देख पाओगे, यहाँ पे आरपीएम मीटर एनालॉग, बाकी सब यहाँ पे डिजिटल देख पाओगे। पल्सर की फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है, यहाँ पे आप 11.5 लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी देख पाओगे। वही दूसरी ओर डिस्कवर पे देखा जाए तो 8 लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी यहाँ पे देख पाओगे। पल्सर की जो इंजन है, यहाँ पे आप four stroke two valve twin spark B S six D T S I engine देख पाओगे। इसकी मैक्स पावर है eight point six eight K W, eleven point eight P S, eight thousand five hundred R P M, max torque इसकी ten point eight newton metre, six thousand five hundred R P M, one twenty four point four C C का इंजन है। वही दूसरी ओर डिस्कवर की जो इंजन है, यहाँ पे आप four stroke air cool single cylinder S O A C D T S I one twenty four point five C C का इंजन देख पाओगे। इसकी मैक्स पावर है eleven P S seven thousand five hundred R P M, max torque इसकी eleven newton metre five thousand five hundred R P M. दोस्तों दोनों में से इंजन पावर थोड़ा सा पल्सर पे आप ज़्यादा देख पाओगे। पल्सर की जो पीछे की सस्पेंशन है, यहाँ पे आप ट्विन गैस शॉक सस्पेंशन देख पाओगे। वैसे तो कोई भी बाइक की सस्पेंशन हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि वो हमारे बाइक को स्मूथनेस बनाता है। डिस्कवर के पीछे की सस्पेंशन पे आप व्हील ट्रैवल नाइट्रोक्स सस्पेंशन देख पाओगे। पल्सर की जो पीछे की टायर की साइज है, यहाँ पे आप 190 17 का ट्यूबलेस टायर देख पाओगे। वही दूसरी ओर डिस्कवर के पीछे की टायर की साइज पे आप 190 17 का ट्यूबलेस टायर देख पाओगे। पल्सर के पीछे की ब्रेकिंग पे आप कोई भी ऑप्शनल ब्रेकिंग देख नहीं पाओगे। यहाँ पे 130 mm का ड्रम ब्रेक देख पाओगे।
वही दूसरी ओर डिस्कवर पे भी आप सेम देख पाओगे, यहाँ पे भी कोई ऑप्शनल ब्रेकिंग नहीं है, यहाँ पे भी 130 mm का ड्रम ब्रेक देख पाओगे। पल्सर के पीछे की बैकलाइट को देखो, यहाँ पे काफ़ी स्टाइलिश बैकलाइट की डिज़ाइन देख पाओगे, यहाँ पे एलईडी लाइट यूज़ किया गया है। दूसरी ओर डिस्कवर की बैकलाइट को देखो, यहाँ पे भी एलईडी यूज़ किया गया है, यहाँ पे भी काफ़ी स्टाइलिश बैकलाइट की डिज़ाइन देख पाओगे, लेकिन दोनों में से कंपेयर किया जाए तो पल्सर का ज़्यादा बेस्ट डिज़ाइन देख पाओगे। वैसे तो ये दोनों के दोनों बाइक ही अपने अपने जगह पे एकदम बेस्ट बाइक है। डिस्कवर का इंजन पावर थोड़ा सा कम है, इसकी कीमत भी थोड़ा सा कम है, इसकी माइलेज थोड़ा सा आप ज़्यादा देख पाओगे। दूसरी ओर पल्सर पे देखा जाए तो पल्सर का इंजन पावर थोड़ा सा ज़्यादा है, उसकी माइलेज थोड़ा सा कम है और इसकी कीमत भी बहुत ही ज़्यादा देख पाओगे। अगर आप कीमत को नज़र रखते हुए एक माइलेज देने वाला बाइक खरीदना चाहते हो तो डिस्कवर आपके लिए बेस्ट है। वही दूसरी ओर थोड़ा सा इंजन पावर के साथ एक स्टाइलिश बाइक खरीदना चाहते हो तो पल्सर आपके लिए बेस्ट है। गाइस मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कर देना। Thanks for watching this video.